Good morning student, today I am going to teach SST of class 1. Students, मैंने second paragraph, second chapter का यहां तर आप लोगों को समझा दिया है. अब मैं next paragraph read करूँगे, उसके बाद मैं आप लोगों को समझाऊंगी. So listen carefully. This is a picture of my friend Nilo's family. यह जो picture है, यह picture यह किसकी है? तो यह मेरी friend Nilo families की है. Nilo lives with her father, mother, sister and two brothers. Nilo जो है, वो किसके साथ रहती है? अपने father मतलब पिता, mother, mom, sister, बहन और दो भाई. Two brothers मतलब दो भाई के साथ रहती है. Her family is a large family. उसकी जो family है, वो क्या है? Large family है, मतलब बड़ी family है. Her grandparents live with her. तिरो grandparents है, मतलब उनके दादा-दादी जो है, वो क्या करते है? उनके साथ रहते हैं. Her uncles, auntie and cousin live in another city. और उनके uncle, मतलब उनके चचा-चची और उनके cousin, मतलब उनके चचेड़े भाई-बहन. Cousins means होता है, चचेड़े भाई-बहन. वो कहां रहते हैं? Another city में रहते हैं. मतलब दूसरे शहर में रहते हैं. यह जो पिक्चर है, यह किसकी है? तो उतकर्स फैमिली की है. उतकर्स क्या है? उसका नाम है. ठीक है? He lives with his parents, brother, sister, grandparents, uncle, auntie, and cousin. वो किसके साथ रहता है? तो वो अपने parents, मतलब अपने माता-पिता के साथ, अपने भाई, अपने बहन, और grandparents, मतलब दादा-दादी, uncle, चचा, auntie, चची, and cousin, मतलब चचेड़ा-भाई-बहन. वो इन लोगों के साथ रहता हैं. His family is a joint family. उनसकी जो family है, वो कैसी family है? Joint family मतलब सब लोग एक साथ रहते हैं. उनको joint family कहते हैं, और जो लोग अकेले रहते हैं, मतलब सिर्फ ममी, पापा और brother and sister रहते हैं, उनने निकुलार family कहा जाता है. ओके? तो आज आपका chapter complete होता है. मैं आप लोगों कुछ word meaning दे रही हूँ, आप लोगों इसे notebook में note करके learn कर लीजेगा. ओके? ओके, thank you.